हेलो, गुड मॉर्निंग, आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। और आज हम लोग अनुवाद बनाएंगे, हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करना सीखेंगे। बहुत ही आसान है, एकदम इजी है। It is very easy to translate every Hindi sentences into English. सबसे पहले हम लोग देखेंगे Exercise-1। अगर आप लोग करंट का ऑक्सफोर्ड इंग्लिश ट्रांसलेशन बना रहे हैं तो Exercise-1 बनाना बहुत आसान है। Exercise-1 ही नहीं, सारे के सारे बुक का एक्सरसाइज बनाना आसान है, लेकिन हम लोग आज फर्स्ट स्ट्रक्चर पर ध्यान देंगे और उसको सीखेंगे। जैसे पहला वाक्य है, अगर मैं आपको पहला वाक्य दूं कि हम लोग शिक्षक हैं, तो यहाँ पर आते हैं हम लोग क्या है, तो हम लोग सबसे पहले तो सब्जेक्ट है, इसको अंग्रेजी में वी लिखेंगे, डब्ल्यू ई वी। उसके बाद इसके साथ कौन सा एक्सुलरी वर्ब का यूज़ करेंगे, और यहाँ पर एक्सुलरी वर्ब ही मेन वर्ब का काम करेगा। तो यहाँ पर Am/is/are में से किसका यूज़ करेंगे, तो वी के साथ आर का यूज़ करेंगे। और उसके बाद फिर शिक्षक है तो शिक्षक का क्या हो जाएगा, टीचर्स हो जाएगा। तो हम लोग बनाएंगे वी आर टीचर्स। हम लोग शिक्षक का क्या बन जाएगा, वी आर टीचर्स। चलिए, use of is am are भी फर्स्ट एक्सरसाइज में ही है। तो इज एम आर का इस्तेमाल कहाँ करते हैं, इस पर हम लोग एक बार बात कर लेते हैं। इज एम आर का प्रयोग प्रेजेंट टेंस में किया जाता है। We use is am are in only present tense. Is का इस्तेमाल सिंगुलर नंबर, सिंगुलर नंबर के साथ करते हैं। आर का प्रयोग प्लूरल नंबर के साथ करते हैं। एम का प्रयोग ओनली केवल आई के साथ करेंगे सिंगुलर में। चलिए, अगर हम लोग सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो सेंटेंस स्ट्रक्चर में हम लोग लिखेंगे क्या, तो सबसे पहले कौन सा स्ट्रक्चर के आधार पर इन सभी वाक्यों का फॉर्मेशन करेंगे इंग्लिश में, तो subject plus is am are plus noun लिखेंगे। तो सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में जो भी सब्जेक्ट हो, जैसे कोई, अ, प्रॉपर नाउन है या फिर कोई प्रोनाउन है, नाउन के बदले में जिसका इस्तेमाल करते हैं उसको प्रोनाउन कहते हैं, चाहे प्रोनाउन हो, और उसके हिसाब से हम लोग इज एम आर का प्रयोग करेंगे। उसके बाद लास्ट में नाउन आता है, तो नाउन के पहले अगर वो नाउन सिंगुलर नंबर में है तो ए का यूज़ करेंगे या फिर एन का यूज़ करेंगे। अगर कोई नाउन वॉवल से शुरू है तो फिर हम लोग एन का यूज़ करेंगे, अगर कॉन्सोनेंट से शुरू है तो फिर ए का यूज़ करेंगे। अगर प्लूरल, प्लूरल नंबर में है तो ए और एन का यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ पर हम लोग आर्टिकल का यूज़ ही नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, डेफिनिट है, कोई नाउन डिफिनिट है, पूर्व निश्चित है, तो हम लोग द का यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग स्ट्रक्चर क्या सीखे, subject plus is am are plus noun, और उसके पहले अगर आर्टिकल का ज़रूरत है तो नाउन के पहले आर्टिकल का यूज़ करेंगे। जैसे मैं एक चिकित्सक हूँ, तो आई हो गया यहाँ पर सब्जेक्ट, फिर आई के साथ हम लोग पढ़े इज एम आर में केवल एम का यूज़ करेंगे तो I am. उसका चिकित्सक का क्या होता है, डॉक्टर होता है, तो एक ही डॉक्टर होंगे तो I am a doctor.
फिर दूसरा वाक्य की अगर हम लोग बात करें कि वे लोग नर्तकी हैं, तो वे लोग का क्या लिखेंगे, दे लिखेंगे। दे के साथ हमेशा आर का यूज करते हैं, तो they are नर्तकी का हो जाएगा डांसर्स, they are dancers. वे लोग क्या है, नर्तकी है। वे लोग गायिका है, तो वे लोग का क्या लिखेंगे, दे लिखेंगे, दे के साथ आर का यूज करेंगे। गायिका का क्या हो जाएगा, सिंगर्स हो जाएगा, they are singers. वह चालाक है, तो यहाँ पर सॉरी ये तो एडजेक्टिव में चले गए, हम लोग एडजेक्टिव का अभी एग्जाम्पल्स नहीं लेंगे, नाउन पर ही एग्जाम्पल लेंगे। वे लोग ग्वाले हैं, तो they are milkman, sorry milkman लिखेंगे। मिल्कमैन का प्लूरल क्या हो जाएगा, मिल्क मैन हो जाएगा, मैन का प्लूरल मैन, तो they are milk man. फिर आप एक ड्राइवर हैं, आप एक क्या है, चालक हैं, तो you are a driver. तो चलिए इस प्रकार आज हम लोग सीखे, फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब करिए।